हेलो फ्रेंड्स, मैं Harmeet Thapar hashtag Indiadreams channel में आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ।
फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं Indo Chinese style macaroni pasta recipe. तो चलिए शुरू करते हैं इस टेस्टी डिलीशियस रेसिपी को बनाना।
Macaroni या Pasta बनाने के लिए एक पैन में डालेंगे दो ढाई गिलास पानी और साथ ही इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक और वन टीस्पून ऑयल। अब इसको उबलने देंगे। एक उबालने आने के बाद इसमें डाल देंगे Pasta. ये दो कटोरी Pasta है। मीडियम फ्लेम पर Pasta को चलाते हुए पकाएंगे या बीच बीच में ज़रूर चला लें ताकि नीचे ना लग जाए। सात आठ मिनट हो चुके हैं, देखते हैं कि अब चेक कर लेते हैं Pasta तैयार है या नहीं। चाकू से कट कर कर देख लेंगे। ये देखिए, ये कट हो गई है आराम से और इसमें बीच में वाइटनेस भी नहीं दिख रही है, तो ये तैयार है। और अब इसको निकाल लेंगे छन्नी में, पानी निकाल देंगे सारा इसका गरम और ऊपर से ताज़ा पानी डाल देंगे ताकि ये चिपके ना, आपस में जुड़ ना जाए। इसको अब साइड में रख लेते हैं और आगे की तैयारी करते हैं। अब लेंगे एक मोटे तले वाला पैन या कढ़ाई और उसमें डाल देंगे तीन चार चम्मच ऑयल। ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। एक चम्मच डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट और हल्का सा भून लेंगे इसको। मीडियम साइज़ का एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे अब और इसको भी हल्का सा भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा पिंक कलर आने तक इसको भूनना है। प्याज भून चुके हैं, अब इसमें डालेंगे शिमला मिर्च, प्याज और बीन्स और ये स्प्रिंग अनियन। शिमला मिर्च डाल देंगे सबसे पहले और ये है वन फोर्थ कटोरी और प्याज एक मीडियम साइज़ का है और बीन्स भी वन फोर्थ कटोरी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन तीनों चीज़ों को। स्प्रिंग अनियन अभी नहीं डालेंगे हम, बाद में डालेंगे। और अब इसको ढककर पकाएंगे थोड़ी देर, एक आधा मिनट। ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक आधा मिनट। शिमला मिर्च के साथ जो प्याज डाला है वो हरा प्याज है। और अब स्प्रिंग अनियंस डाल दिए इसमें, पीछे वाला हिस्सा प्याज का। अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुछ सेकंड। और अब पनीर डाल दिया है, इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। पनीर ऑप्शनल है, आप अपनी मनपसंद की दूसरी सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं। अब थोड़े से स्वीट कॉर्न डाल देंगे इसमें, इनको भी हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। और ये सोया सॉस एक बड़ा चम्मच, और ये रेड चिल्ली पेस्ट एक बड़ा चम्मच मिक्स कर लेंगे। और ये ग्रीन चिल्ली पेस्ट और ये भी एक बड़ा चम्मच डालना है। Pasta में थोड़ा तीखापन लाने के लिए इसमें डाल देंगे आधा चम्मच shezwan sauce, मिक्स कर लेंगे। और ये है टोमेटो केचप एक बड़ा चम्मच। अब डाल देंगे इसमें मेयोनीज एक टेबलस्पून, मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। और अब बनाएंगे कॉर्नफ्लोर स्लरी। वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे। एक कटोरी पानी पूरा डाल देना है। मिक्स कर लेना है अच्छे से ताकि लम्स ना बने। ताज़े पानी में ही बनाना है स्लरी को, नॉर्मल पानी में ही। और अब इसको डाल दिया है हमने कढ़ाई में। अब हम इसको उबाली आने देंगे और आंच थोड़ी कम कर लेंगे, मीडियम टू लो कर लेंगे। थोड़ा थिक होने तक इसको ऐसे ही पकाएंगे। और अब डाल देंगे इसमें एक चम्मच सिरका। ग्रेवी काफ़ी थिक हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे pasta मसाला हाफ स्पून और मैगी मसाला हाफ स्पून। ये आपको इजीली बाज़ार में पाउच में मिल जाएंगे। और अब डाल देंगे इसमें तैयार की हुई Macaroni या Pasta. अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें सॉसेस की क्वांटिटी को घटा या बढ़ा सकते हैं।
अब डाल देंगे इसमें Pasta सीजनिंग या मिक्स्ड हर्ब्स और ओरिगेनो।
अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इसे थोड़ा टेस्ट करके देखा है और इसमें डाला है फिर आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक और थोड़ी सी काली मिर्च, आधा चम्मच से भी कम। अब इनको भी मिक्स कर लेंगे दोबारा से अच्छे से। हरा धनिया डाल दिया इसमें। अब ये हमारी Macaroni Pasta एकदम से तैयार है। गैस बंद कर लेते हैं और अब नीचे उतार लेते हैं इसको और सर्व कर देंगे।
ये टेस्टी डिलीशियस बच्चों की फेवरेट Pasta Macaroni बन के रेडी है और हमने इसको सर्व भी कर दिया है। ये खाने में बहुत ही डिलीशियस, सॉफ्ट और जूसी है। आशा करता हूँ आपको वीडियो रेसिपी पसंद आएगी। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। आपके लिए अलविदा, हैव अ लवली डे। हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें। सुखी रहें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। Thanks for watching. God bless you all. Stay fit, healthy, strong, blessed, happy as always. Bye, have a great day.